हेलो स्टूडेंट्स, तो इससे हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं I N P H O two thousand eight का पेपर है। स्पीड ऑफ लाइट का डिटर्मिनेशन डिटरमाइन करना है, इसमें आंसर्स अवेलेबल नहीं है बट कैलकुलेशन करना है। देखिए मैं आपको बताता हूँ, देखिए क्वेश्चन प्रॉपरली। हाँ, और चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा ताकि मैं आपको रेगुलर अपडेट देता रहूँ, अच्छे क्वेश्चनों को देता रहूँ। ठीक है, साथ में जो भी चेंजेस होगा मैं आपको बताता रहूँगा। कह रहा है speed of light may be determined. आप एक बार इस क्वेश्चन को रीड कर लीजिए, इस क्वेश्चन को एक बार रीड कर लीजिए, मुझे ऑलरेडी क्वेश्चन पता है। ठीक है, कह रहा है speed of light may be determined by frequency only और resonance इतना, साइनसॉइडल वोल्टेज का जो फंक्शन है वो ये है जिन्होंने लगा कर रखी है। कैपेसिटर सी वन, ये सब डेटा पढ़ लीजिए। ये part option expression of the time average force between the plate C one, option and expression for the time average force between the ring, B की वैल्यू एस से बहुत ज़्यादा है। ये देखिए ये कैपेसिटर है जिसका कैपेसिटेंस सी वन है, ये कैपेसिटेंस सी टू है, वो क्वेश्चन में सी वन सी टू दिया गया। ये एक रिंग है, इस तरीके से रिंग है। इस रिंग का करंट देखिए कैसे आएगा, इस तरीके से जाएगा, ऐसे, फिर ऐसे घूमते हुए ऐसे, फिर ऐसे, फिर ऐसे घूमते हुए ऐसे, फिर ऐसे इस पे आएगा। ठीक है, या इसके थ्रू आएगा, इसके थ्रू, ये बैटरी लगी हुई है। तो ये सर्किट अलग है और ये सर्किट अलग है। अब क्वेश्चन कह रहा है कि इस पॉइंट के और इस पॉइंट के बीच में, इस पॉइंट और इस पॉइंट के बीच में जो पोटेंशियल डिफरेंस है वो इसके बराबर है। वो आप ऐसे समझ सकते हैं, देखिए यहाँ से इसको अटैच करके ऊपर से यहाँ लाया और ये वाला डॉट यहाँ पे, इसके इसके बीच में पोटेंशियल डिफरेंस इतने का ई एम एफ लगा दिया है। अब इसके वजह से क्या होगा कि अब नंबरिंग कर लो, देखो अगर इसको नंबरिंग तुम जीरो देते हो, जीरो तो यहाँ तक जीरो दोगे, और इसको अगर epsilon naught cos two pi t दोगे तो यहाँ तक क्या आएगा, कॉस टू पाई टी, इसका ई एम एफ हो जाएगा voltage E naught cos two pi F T बन जाएगा। तो इसके इसके बीच का पोटेंशियल ड्रॉप भी तो यही रहेगा, क्योंकि इसका जीरो है तो यहाँ तक जीरो आएगा, यहाँ तक जीरो जाएगा, तो इसके इसके बीच का पोटेंशियल ड्रॉप यही रहेगा। तो कोई पूछे कि इसका चार्ज कितना है, पहला क्वेश्चन ये है कि ये प्लेट इस पर कितना फोर्स लगा रहा है, इसकी एवरेज वैल्यू कितनी है ये बताइए। ये पार्ट हम ये पार्ट के लिए मैंने क्या किया, कैपेसिटर है, एक प्लेट ऐसा है, एक प्लेट ऐसा है, तो अगर इस प्लेट पे क्यू चार्ज आ गया, इस पे मान लो माइनस क्यू चार्ज आ जाता है, तो ये प्लेट इस पे कितना फोर्स लगाएगा, अट्रैक्टिव फोर्स होगा एफ। तो इसके बेस यहाँ की इलेक्ट्रिक फील्ड निकालो और इस चार्ज से मल्टीप्लाई कर दो, तो जब फोर्स का फंक्शन बनेगा this is nothing but Q square upon two A epsilon naught बनेगा, ये फोर्स का फंक्शन बनेगा। भाई इलेक्ट्रिक फील्ड इसके बेस बनेगा Q upon two A epsilon naught यहाँ पे, और क्यू मल्टीप्लाई कर दोगे तो फोर्स का फंक्शन बन गया Q square upon two epsilon naught. अच्छा, अब इसको मैंने लिख लिया, बट इन्होंने पूछा है कि इसकी जो वैल्यू है वो एवरेज फंक्शन की वैल्यू कितनी आएगी। तो आप क्या करेंगे, यहाँ पे एक एवरेज लगाएंगे और यहाँ से लिखेंगे one upon two A epsilon naught. अब क्यू की वैल्यू क्या होती है, सी वी, इसका कैपेसिटेंस सी वन है, तो आप लिख लेंगे यहाँ पे C one into V, Q बराबर C V, C one into V, squaring करेंगे तो सी वन का स्क्वायर बन जाएगा, और वी का स्क्वायर, we जो है वही पोटेंशियल ड्रॉप है जो कि यहाँ पे दिख रहा है, ये लगाया गया पोटेंशियल ड्रॉप, ये पोटेंशियल ड्रॉप यहाँ पे लगाया गया epsilon naught cos epsilon naught cos two pi F T. इसको यहाँ पर हम लिखेंगे epsilon naught cos two pi F T, epsilon naught cos two pi F T, epsilon naught का स्क्वायर और cos square two pi F T. अब इसका एवरेज करेंगे ना, टाइम एवरेज फंक्शन, तो एवरेज इसकी वैल्यू वन अपॉइंट टू आती है, इसको यहाँ प्लेस करेंगे तो इसकी वैल्यू आएगी this is C one का स्क्वायर एप्स एप्सिलॉन not. अच्छा, ये जो एप्सिलॉन not है ये ई नॉट है, it is not, ये ई नॉट है, this is the E naught. अब तो एप्सिलॉन not से दिख रहा है, बट एज्यूम करो कि ई नॉट के बराबर है, तो ये इसको बेटा ना आप ई नॉट के टर्म में लिखिए, बाद में इसको देखा जाएगा। इसको मैंने ई नॉट का टर्म बोल दिया, तो this is, यहाँ पे भी आप लिखेंगे ई नॉट का स्क्वायर, तो सी वन ई नॉट के स्क्वायर अपान टू, इसकी वैल्यू टू बनती है, टू यहाँ मल्टीप्लाई होगा तो बन जाएगा four A epsilon naught. This is answer of first part. Second part में ये कह रहा है कि ये जो रिंग है, ये जो रिंग है, ये रिंग इस पे कितना फोर्स लगाएगा। तो देखो इसके इसके बीच का जो पोटेंशियल ड्रॉप है वो तो है यही, तो ये जो पूरा सर्किट है इसमें एक ही कैपेसिटर है, बाकी कोई रजिस्टर नहीं। देखो कैसे इसका पोटेंशियल जीरो है, ओके, तो मैं ये कह रहा था कि अब इस लाइन में देखना, इसके और इस एंड के बीच में पोटेंशियल ड्रॉप तो इतना ही है। अब तुम यहाँ से मूव करो, एक लाइन, इस लाइन में कैपेसिटर आ रहा है, फिर ऐसे, फिर ऐसे, फिर ऐसे, फिर ऐसे आगे यहाँ पे, बाकी कुछ भी नहीं है। मतलब एक कैपेसिटर है इस सर्किट के अंदर और कुछ भी नहीं। ये तो बस एक रिंग है, रिंग मतलब एक वायर है जो कि वायर पे शेप दिया गया और कुछ भी नहीं है। तो इस सी टू कैपेसिटर पे जो भी चार्ज डेवलप होगा ना, सी टू कैपेसिटर पे जो चार्ज डेवलप होगा उसकी वैल्यू मैं यहीं पे लिख दूँ, क्यू टू बराबर सी वी, तो सी टू इंटू we, अभी पोटेंशियल ड्रॉप तो यही है एप्सिलॉन not cos वाला टर्म, तो आप इसको लिखेंगे E naught cos, one second इसको अलग जगह पे लिख लेता हूँ, इधर लिखता हूँ। तो this one is charge Q two equals to C two into this field E M F E naught cos two pi F T. अब जो करंट फ्लो करेगा रिंग में, उस रिंग का जो करंट होगा इसको डिफरेंशिएट करके आएगा I two d Q by D T, इससे बनेगा C two and two pi F का टर्म बाहर आ जाएगा, बनेगा E naught sine two pi F T. तो कॉस का बनेगा साइन, बाकी टर्म ऐसे ही रहेगा, ये टू पाई एफ बाहर आ जाएगा, सी टू ऐसे ही रहेगा, ई नॉट ऐसे ही रहेगा, ये आई टू बन गया। अब ये जो रिंग है ना, रिंग जो पड़ा हुआ रिंग है, वो जो फोर्स लगा रहा है ना, वो क्वेश्चन में मेंशन है कि ये जो रिंग है, ये जो रिंग है, ये रिंग एक दूसरे को जो फोर्स लगा रहा है, ठीक है, वो उसी तरीके से लगा रहे हैं कि दो पैरेलल स्ट्रेट लाइन स्ट्रेट लाइन से जो कि लगा रहे हैं, ऐसा क्वेश्चन मेंशन किया गया। देखो एक सेकेंड, हमने ये पार्ट का आंसर बता दिया बता दिया। Option express the time average force between the ring, ठीक है, ये मानते हुए कि टू लॉन्ग स्ट्रेट वायर है और बी की वैल्यू एच से बहुत ही ज्यादा है, मतलब ये है कि ये जो एच है ना, it is very very small, और इन स्ट्रेट लाइंस को अप्रोक्सीमेट तुम क्या मान लो, पैरेलल स्ट्रेट लाइन मान लो, parallel straight line. Parallel straight line जो बीच में फोर्स लगाते हैं उसकी वैल्यू कितनी होती है वो हम निकाल के रख लेंगे, क्योंकि वही उन्होंने पूछा है। तो उस फोर्स की वैल्यू होती है I L cross B, I L cross B, force per length is I L cross B. तो आई करंट I वो आई टू ही बनेगा, I L क्या बनेगा, टू पाई लेंथ है ना, देख लीजिए लेंथ उसका कितना आ रहा है, रेडियस is B, इसका रेडियस देखो बी है, तो टू पाई बी लिखेंगे, टू पाई बी, और ये दूरी एच है, एच दूरी पे फील्ड निकालेंगे हम, तो I two into two pi B I L I L cross B. अब बी क्या आएगा, बी आएगा mu naught I two divide by two pi D, D H के बराबर है, डी तो एच के बराबर है, I L cross B. इससे फोर्स की वैल्यू आ गई। आप लिखेंगे mu naught B upon H, mu naught B upon H और आई टू का स्क्वायर, आई टू का स्क्वायर मतलब ये जो है इसका स्क्वायरिंग करेंगे तो बनेगा सी टू का square into four pi square F का square, four pi square F का स्क्वायर ई not का स्क्वायर इंटू साइन स्क्वायर। उन्होंने एवरेज वैल्यू फिर पूछी है, देखिए उन्होंने एवरेज वैल्यू फिर पूछी है, टाइम एवरेज यहाँ पे भी ऊपर वाले में, तो ऊपर वाले तो निकाल लिया, इसका जो टाइम एवरेज आएगा इसका मतलब वो आएगा आपका, वो आएगा ये जो फंक्शन है ना इसका स्क्वायर का एवरेज वैल्यू, क्योंकि यहाँ पे स्क्वायर ई not का स्क्वायर करेंगे तो इसका स्क्वायर करेंगे ना, इसका स्क्वायर करेंगे तो इसका average one upon two, one upon two आप यहाँ पर रखेंगे, इससे आपको इसका एवरेज वैल्यू मिल जाएगी, एफ की एवरेज वैल्यू। एफ की जो एवरेज वैल्यू मिलेगी this one is equal to, यहाँ से बनेगा टू, तो बनेगा टू पाई स्क्वायर एफ का स्क्वायर ई not का स्क्वायर, ठीक है। अब फिर क्या है, म्यू नॉट है, बी है, म्यू नॉट बी, फिर सी नॉट का स्क्वायर है और और बाई एच बनेगा, ये बनेगा, ठीक है। अब देखिए ये सी नॉट कहाँ से आया, ओके अच्छा ये सी नॉट जो है ना बेसिकली ये सी टू है, इसको यहाँ पे सी टू रखोगे, this is C two, ये सी टू है। तो ये आंसर आ गया आपका किसका, बी पार्ट का आंसर है जो कि इन्होंने इसमें मेंशन कर रखा है, बी पार्ट का आंसर मिल गया। सी पार्ट में कह रहा है कि under this condition option expression for the speed of light, और इसको पढ़ लीजिए, exactly balance by time average force, मतलब यहाँ का टाइम एवरेज फोर्स, यहाँ का टाइम एवरेज फोर्स और यहाँ का टाइम एवरेज फोर्स आपस में इक्वल है, तो इसको इक्वल करके सी का एक्सप्रेशन लाइए, इक्वल करके। चलिए हम लाते हैं सी का एक्सप्रेशन, तो इक्वेट कर दीजिए इसको, तो इसको इसके साथ मैंने इक्वेट कर दिया, इस सी नॉट का स्क्वायर था, सी टू का स्क्वायर था, इक्वेट कर दिया। अब देखिए ये इसे कैंसिल आउट हो जाएगा, ई नॉट का स्क्वायर एंड फोर का टर्म आ रहा है, ए का टर्म है, एप्सिलॉन not का टर्म है, तो इसको इधर भेज दीजिए, इसको इधर भेज दीजिए, बाकियों को इधर भेजिए, तो बनेगा टू पाई का स्क्वायर। इसको मैं अगले पेज पे ना लिख के यहीं लिख देता हूँ, देखिए मैं लिख रहा हूँ, ठीक है, इसको यहाँ से हटा दिया, Now अब ये बन गया कितना, इसको फोर को इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो बनेगा एट, एट पाई का स्क्वायर एफ का स्क्वायर, म्यू नॉट को इधर भेजना मुझे, बी को रहने देंगे, सी टू का स्क्वायर बनेगा और ए और एप्सिलॉन not भी इधर जाएगा, तो ए और ए जाएगा, एप्सिलॉन not इधर ही रहेगा, and divide by C one को नीचे भेजेंगे, सी वन का स्क्वायर इधर जाएगा और एच यहाँ बचा रहेगा, और ये बन जाएगा one upon mu naught into epsilon naught जब इधर जाएगा तो, और one upon mu naught into epsilon naught की जो वैल्यू होती है it is C square, इसकी वैल्यू होती है सी स्क्वायर के बराबर, तो इसको आप सी स्क्वायर कर दीजिए, तो सी क्या है, इसी पे आपका रूट लग जाएगा। ठीक है, अब हमें कैलकुलेशंस करना है, उन्होंने वैल्यू दे रखी है, ये हमको मिल गया सी पार्ट का आंसर। और फोर्थ पार्ट में उन्होंने ये दे रखा है कि इस डेटा के साथ साथ आपको ये पता करना है कि सी की वैल्यू कितनी आएगी। तो आप क्या करेंगे, इसमें से दो टर्म्स बाहर निकलेगा कि टू का टर्म बाहर आएगा, अंडर रूट में क्या बनेगा, जो बाहर आएगा उसको बाहर निकाल दीजिए, ये पाई का टर्म ऐसे लिख दीजिए, एफ का टर्म आप ऐसे लिख देंगे, सी टू और पांच सी वन बाहर आएगा, अंडर रूट में क्या बचेगा ए, ये टू बच गया, ये बचेगा बी, टू बचा, बी बचा, ए बचा, अपान एच बचा। This is the speed of light. अब हम बाकी वैल्यू को कैलकुलेट करते हैं, चलिए वैल्यू रखते हैं इसमें हम लोग। क्वेश्चन में ए को क्या लिख सकते हो, ए किसका एरिया था, ये एरिया था, आप इधर का जो प्लेट है ना, यहाँ का जो प्लेट है ना, इस प्लेट के area, this is pi A square, pi A square इस प्लेट के एरिया बन जाएगा। तो इसको भी आप चाहें तो इसमें लिख सकते हैं ए के जगह पे पाई ए स्क्वायर, तो पाई ए का स्क्वायर करेंगे तो ए बाहर आ जाएगा, ए का टर्म बाहर आ गया। अब वैल्यू प्लेस करते हैं, देखिए कैलकुलेशन के लिए। ओके, तो अब क्या करेंगे, इनकी वैल्यू प्लेस करेंगे। प्लेस करिए यहाँ पे two pi, one second, okay अब हम लोग वैल्यू प्लेस करेंगे। चलो देखो, एफ फ्रीक्वेंसी की वैल्यू उन्होंने दे रखी है कितनी, सिक्सटी हर्ट्ज, देखिए सिक्सटी है फ्रीक्वेंसी की वैल्यू, सी वन की वैल्यू वन नैनो है, सी टू इतना है, एच इतना है और ये पॉइंट फाइव है। ये सारी वैल्यू इसमें प्लेस करिए। जैसे प्लेस करेंगे सारी वैल्यू ना इसमें, तो आपकी जो वैल्यू आती है this is, मैंने कैलकुलेशन आपको मैं दिखा देता हूँ। देखिए ये कैलकुलेशन मैंने कर रखी है यहाँ पर, ये वैल्यूज है, ठीक है, जिसको कैलकुलेट किया गया और this value is equal to two point eight ten to power eight meter per second and this is answer. Okay, thank you.